हेलो बच्चों, आप सभी को नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको कराऊंगा कक्षा सातवीं में जो विज्ञान का पेपर आया है मार्च 2022 की वार्षिक परीक्षा में, तो आज हम इस प्रश्न को, इस पेपर को करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर इसमें करेंगे। आपके पास पहला प्रश्न है इसमें, यदि मृदा के कण बड़े कणों का अनुपात अधिक हो तो वो मृदा क्या कहलाएगी? यानी जिस मृदा के कणों का अनुपात अधिक होता है वो होती है बलुई मृदा या रेतली मिट्टी भी आप इसको बोल सकते हो। तो बलुई मृदा जो होती है उसके कणों का माप अधिक होता है, बड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास दूसरा, मछली में गैसों का विनिमय किसके माध्यम से होता है? यानी मछली जो है सांस किसके द्वारा लेती है? तो वो होगी कलोम। कलोम के द्वारा मछली जो है सांस लेती है बच्चों, ठीक है। फिर उसके बाद है विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है, विश्व जल दिवस। फिर है पादपों में भोजन का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो पादपों में भोजन का परिवहन फ्लोएम के द्वारा होता है, और यदि जल का परिवहन आता तो जाइलम के द्वारा होता है, तो इसमें फ्लोएम आएगा बच्चों। फिर है ग्लूकोज ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में बदलता है, तो इसमें क्या भाग आ जाएगा? Alcohol plus carbon dioxide plus ऊर्जा, तो इसमें बदलता है हमारे पास ग्लूकोज जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। यदि ऑक्सीजन की उपस्थिति में लिखता तो फिर गै आ जाता है इसमें। फिर आगे आपके पास है क्वेश्चन नंबर छः, चाल का मूल मात्रक क्या है? तो चाल का मूल मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड। क्या होता है? मीटर प्रति सेकंड। फिर सातवां क्वेश्चन है आपके पास, पादप का जनन भाग होता है। तो पादप का जनन भाग जो होता है पुष्प होता है। पुष्प में ही स्त्री केसर, पुंकेसर ये होते हैं, इसलिए हम इन्हें पादप का जनन भाग कहते हैं। फिर उसके बाद है इनमें से किस स्थान पर चक्रवात आने की संभावना नहीं है? तो इनमें से अमृतसर जो है वो तटीय क्षेत्र नहीं है, वो समुद्री, समुद्र के पास का इलाका नहीं है, इसलिए अमृतसर में चक्रवात नहीं आएगा। फिर उसके बाद है भोजन का पूरा पाचन किस अंग में होता है? तो भोजन का पूरा पाचन जो होता है छोटी आंत में होता है बच्चों, क्षुद्र आंत्र में होता है।
आगे है मौसम के घटक कौन से हैं? तो मौसम के घटक तापमान भी है, वर्षा भी है, पवन भी है, तो इसमें उपरोक्त सभी आ जाएगा, उपरोक्त सभी। फिर है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में कौन सा वन उत्पाद नहीं है? तो वन उत्पाद कौन सा नहीं है? इसमें जो कैरोसिन है, कैरोसिन या मिट्टी का तेल बोलते हैं इसे, ये हमें वनों से नहीं मिलता। फिर जल की कमी के लिए उत्तरदायी कारण नहीं है। अगर वो कहता है उत्तरदायी कारण है तो हम जनसंख्या बढ़ती हुई जनसंख्या हो जाता, लेकिन इसने बोला नहीं है, तो इनमें से जो अधिक वर्षा है, अत्यधिक वर्षा जो है, ये इसका कारण उत्तरदायी नहीं होता बच्चों, क्योंकि वर्षा से तो और भी अधिक जल आ जाता है। फिर उसके बाद है आपके पास सही और गलत है, सही और गलत। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है आपके पास, नदियों का जल खेती में सिंचाई का एकमात्र स्रोत है। तो इसमें गलत है बच्चों ये, क्योंकि सिंचाई जो होती है वो हम नलकूपों के द्वारा भी करते हैं या वर्षा से भी हो जाती है, तो ये कहता है नदियों का जल, तो ये गलत है। फिर है पादप केवल रात्रि में श्वसन करते हैं। पादप का मतलब पेड़ पौधे केवल रात को ही गैस से छोड़ते हैं, जैसे ऑक्सीजन छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेते हैं, तो ये गलत है, क्योंकि वो दिन में भी गैसों का आदान प्रदान करते हैं। फिर है पंद्रहवां क्वेश्चन, तेल और वसा को नालियों में नहीं बहाना चाहिए, तो ये सही है। हमें तेल और वसा यानी तेल को नाली में नहीं डालना चाहिए क्योंकि वो नालियों को ब्लॉक कर देता है। फिर है वन मृदा को, मृदा अपरदन को बच, मृदा को अपरदन से बचाते हैं, तो ये भी सही है आपका। तो पहले दो गलत हैं और लास्ट के दो सही हैं बच्चों, अच्छा ठीक हैं। फिर आगे आपके पास क्वेश्चन नंबर सत्रह आ जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह में खाली स्थान भरिए। तो ऐसे परिवर्तन जिनमें नए पदार्थ बनते हैं उन्हें हम बोलते हैं बच्चों रासायनिक परिवर्तन। क्या बोलते हैं? रासायनिक परिवर्तन, जिसमें नया पदार्थ बनता है। तो इस खाली स्थान में क्या आ जाएगा बच्चों? सत्रह का जो खाली स्थान है इसमें आपने लिखना है रासायनिक परिवर्तन। फिर अठारहवां है, दो या दो से अधिक विद्युत सेलों के संयोजन से क्या बनता है बच्चों? इसमें आ जाएगा आपके पास बैटरी। क्या लिखना है इसमें? बैटरी लिखना है। फिर शुष्क खालिस्तान का उपयोग खाद के रूप में किया जाता है। तो शुष्क आप गोबर भी लिख सकते हो जो इसकी खाद बनती है, यानी जिस भी चीज़ की खाद बनती है वो आप लिख सकते हो इसमें, तो गोबर भी लिख सकते हो आप इसमें। फिर मानव शरीर का सामान्य ताप कितने डिग्री होता है? मानव शरीर का सामान्य ताप होता है बच्चों थर्टी सेवन डिग्री। कितने डिग्री? थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस आएगा इसमें। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपके पास है ये ट्वेंटी वन। कौन सा है? ट्वेंटी वन है बच्चों। ट्वेंटी वन में देखिए क्या कहता है ये कि पीत कहाँ निर्मित होता है, यह भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है। तो इसको देख लेते हैं अभी। तो देखिए इसमें ये प्रश्न है आपके पास, पीत रस कहाँ निर्मित होता है, ये इक्कीसवां प्रश्न है। तो इसमें है पीत जो है आंसर इसका यकृत में निर्मित होता है। जिस थैली में पीत रस एकत्रित होता है वह पित्ताशय कहलाता है। पित्ताशय भोजन में उपस्थित वसा के पाचन में सहायता करता है। तो ये आपका आंसर होना चाहिए, पित्ताशय इसका आंसर आएगा और ये वसा का पाचन करता है। अगर इसने इतना लिख दिया तो ठीक है। आगे चलते हैं। आगे आपके पास प्रश्न है बाईस नंबर, देखो रेशम की रीलिंग क्या है। रेशम की रीलिंग क्या होती है, देखिए इसको कर लेते हैं अब हम। तो इसमें देखिए रेशम की रीलिंग का आंसर यहाँ से आप देखोगे, ये है आपके पास। रेशम के रूप में हमें उपयोग के लिए कोकून में से रेशे निकालने के पश्चात उनसे धागे बनाने की प्रक्रिया को हम रेशम की रीलिंग कहते हैं। यानी जो कोकून से हमें रेशा प्राप्त होता है उससे जो धागा बनाते हैं उसे रेशम की रीलिंग कहते हैं। और ये रीलिंग जो है मशीनों के द्वारा की जाती है जिससे रेशम के से के धागे प्राप्त हो जाते हैं। तो ये रेशम की रीलिंग है, यानी रेशम के रेशे से धागे बनाने की प्रक्रिया को रेशम की रीलिंग कहते हैं। आगे चलते हैं। आगे है आपके पास प्रश्न नंबर तेईस, ऊष्मा चालक तथा ऊष्मारोधी पदार्थों के दो दो उदाहरण दीजिए। यानी ऊष्मा चालक और ऊष्मारोधी पदार्थों के बारे में हमने दो दो उदाहरण देने हैं। तो चलिए देखते हैं अब हम।
तो देखिए, ऊष्मा चालक और ऊष्मारोधी पदार्थों के दो दो उदाहरण देने हैं। इसमें ऊष्मा चालक जो है देखिए आपके पास है स्टील, तांबा, एल्युमिनियम, चांदी। और ऊष्मारोधी पदार्थ है आपके पास लकड़ी, प्लास्टिक, वायु, कपड़ा। यानी जिनमें से ऊष्मा नहीं चलती वो ऊष्मारोधी होते हैं और जो जिनमें से ऊष्मा चल जाती है ऊष्मा ऊष्मा चालक हैं। धातुएँ जितनी भी हैं सभी ऊष्मा चालक हैं। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब आगे है आपके पास क्वेश्चन नंबर चौबीस। चौबीस क्वेश्चन में देखिए, अवतल तथा उत्तल दर्पण का एक एक उपयोग लिखिए। अवतल दर्पण का और उत्तल दर्पण का उपयोग हमने इसमें बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं, हम इसका आंसर देख लेते हैं, दिखा देते हैं आप। तो ये देखिए उत्तल दर्पण का उपयोग है पहले। इसका उपयोग मोटर वाहनों में पार्श्व दर्पण के रूप में किया जाता है ताकि पीछे जो ट्रैफिक है उसको देखा जा सकता है। यानी जो गाड़ियों के साइड के मिरर होते हैं जिनमें से हम पीछे से आने वाले वाहनों को देखते हैं तो वो उत्तल दर्पण होता है। फिर अवतल दर्पण का उपयोग जो है शेविंग दर्पण के रूप में करते हैं। मोटर वाहनों और या टॉर्च की जो हेडलाइट है उसमें किया जाता है। सौर भट्टी में इसका उपयोग करते हैं और जो दांतों के डॉक्टर होते हैं वो भी इसका उपयोग करते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास पच्चीसवां, विद्युत धारा के किन्हीं दो प्रभावों के नाम लिखिए। विद्युत धारा के दो प्रभावों के नाम हमने बताने हैं, तो चलिए देखते हैं। अब ये देखिए विद्युत धारा के दो प्रभावों के नाम हैं ये, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। तो ये दो प्रभाव आपने लिखने थे इसमें, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव, प्रकाशीय प्रभाव भी आप लिख सकते हो इसमें। तो ये इस तरह के इसमें प्रभाव हैं। अब आगे आपके पास क्वेश्चन नंबर ये तीन तीन अंक के प्रश्न हैं। सत्ताईसवां प्रश्न है, हरे पादपों में प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम का संक्षिप्त विवरण दीजिए। तो प्रकाश संश्लेषण का संक्षिप्त विवरण हमने देना है, तो चलिए देखते हैं। तो ये देखिए प्रश्न नंबर चार है, इसमें हरे पादपों में खाद्य संश्लेषण प्रक्रम या प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम इसी को बोलते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो होते हैं, ये देखिए आपके पास प्रकाश संश्लेषण के दौरान पत्ती की क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएँ सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल से कार्बोहाइड्रेट्स का संश्लेषण करते हैं। और इस प्रक्रम को हम देखिए, ये अभिक्रिया होती है कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल यानी पानी, सूर्य का प्रकाश होगा, इसमें क्लोरोफिल होगी, और इसमें कार्बोहाइड्रेट्स बनेगा, जैसे मंड बनेगा और ऑक्सीजन गैस पेड़ पौधे इसके द्वारा छोड़ देते हैं। तो इस प्रक्रम में ऑक्सीजन निर्मुक्त होती है, ऑक्सीजन बनती है और कार्बोहाइड्रेट्स मंड या स्टार्च में परिवर्तित हो जाते हैं। ठीक है, तो इस प्रक्रम को हम क्या बोलते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बोलते हैं बच्चों। तो ये आपने आंसर इसमें लिखना था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो आपके पास जो अट्ठाईसवां क्वेश्चन आया था बच्चों, वो इसमें पेपर में आया था, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब के अभिलक्षण लिखिए। यानी जो समतल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है उसके गुण लिखने हैं। तो ये देखिए, समतल दर्पण में प्रतिबिंब सीधा बनता है, यह एक आभासी प्रतिबिंब बनाता है। प्रतिबिंब का आकार जो है वस्तु के आकार जितना ही होता है, जितना वस्तु होती है उतना ही प्रतिबिंब बनता है। और इसमें प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है प्रतिबिंब जितनी दूरी पर वस्तु होती है। ठीक है, और प्रतिबिंब में पार्श्व परावर्तन होता है, यानी दायां भाग बाईं ओर दिखाई देता है और बायां भाग दाईं ओर दिखाई देता है। तो ये इसके प्रतिबिंब के अभिलक्षण आपने लिखने थे। इसमें कम से कम तीन आपने लिखने थे क्योंकि तीन अंक का है ये। तो अगले क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। आगे देखिए, जो उनतीस को नंबर पे क्वेश्चन आया था वो आया था अम्ल और क्षार के बीच में अंतर लिखिए। तो हमने अम्ल और क्षार के बीच में अंतर बताना है। तो अम्ल जो होते हैं खट्टे होते हैं, क्षारक जो होते हैं कड़वे होते हैं। अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, क्षारक लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। अम्ल जो है स्पर्श करने पर चिकने होते, चिकने नहीं होते, ठीक है, खुरदरे होते हैं ये एक तरह से। और जो क्षारक होते हैं वो स्पर्श करने पर चिकने लगते हैं साबुन की तरह, ठीक है। फिर आपके पास है अम्ल जो है फिनोल्फथलीन का रंग नहीं बदलते, लेकिन क्षारक फिनोल्फथलीन का रंग गुलाबी कर देते हैं। तो ये आपने आंसर लिखना था इसमें, अम्ल और क्षार में अंतर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो आगे आपके पास क्वेश्चन नंबर तीस आया था कि मानव उत्सर्जन तंत्र का चित्र बनाइए और इसके विभिन्न भागों का नाम लिखिए। तो ये प्रश्न आपके पास आया था अभी पेपर में, तो तीस नंबर पे। तो आपने ये चित्र बनाना था, इसमें देखिए, ठीक है, दो ये वृक्क होते हैं और ये आपके पास मूत्र वाहिनी है, ठीक है, और फिर आपके पास ये मूत्राशय है, मूत्र मार्ग है, मूत्र रंध्र है। तो ये मानव उत्सर्जन तंत्र का आपने बनाना था चित्र, ठीक है बच्चों। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
आगे आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, देखिए इसमें है एक कार दो घंटे में नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करती है तो कार की चाल परिकलित कीजिए, यानी चाल निकालना है। हमें दूरी दी गई है नब्बे किलोमीटर, समय दिया गया है दो घंटे। तो चलिए इसको कैसे करते हैं देखिए। तो इसमें देखिए ये दिया गया है, इसमें चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। चाल बराबर क्या होता है बच्चों, दूरी बटे समय होता है। तो दूरी दी गई है नब्बे किलोमीटर, समय दिया गया है दो घंटे, तो इसकी चाल आ जाएगी आपके पास नब्बे को दो से जब भाग देंगे पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो आगे चलते हैं। अब आपके पास आया था क्वेश्चन नंबर बत्तीस, देखिए अलैंगिक जनन की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए, उदाहरण देना है इसमें। तो अलैंगिक जनन जो होता है, एक तो कायिक प्रवर्धन हो गया। कायिक प्रवर्धन में क्या करते हैं, इसमें हम जो नए पौधे होते हैं वो जड़, तना या पत्तियों के द्वारा नया पौधा उगाया जाता है, उसे हम कायिक प्रवर्धन कहते हैं। फिर उसके बाद आता है आपके पास मुकुलन। मुकुलन में क्या होता है देखिए, मुकुलन में होता है इस प्रकार के प्रक्रम में जीव जनक जो है जीव के शरीर से एक उभार दिखाई देता है जिसे मुकुल कहते हैं। ठीक है, ये मुकुल वृद्धि करता है और ये नए जीव का निर्माण कर देता है। फिर उसके बाद खंडन विधि होती है अलैंगिक जनन की, ये भी एक विधि है। तो इस खंडन विधि में देखिए क्या होता है, इस प्रक्रम में शैवाल जो है वृद्धि करते हैं और तेजी से गुणन करते हैं, और शैवाल जो है जैसे स्पायरोगायरा है, दो या दो से अधिक खंडों में विखंडित हो जाते हैं। ये खंड और टुकड़े नए जीवों में का में वृद्धि कर जाते हैं। फिर आता है बीजाणु निर्माण। तो बीजाणु निर्माण भी अलैंगिक जनन की विधि है एक। बीजाणु निर्माण जो है अलैंगिक संरचनाएं होती हैं इसमें, जो लंबे समय तक जीवित रह सकती हैं। अनुकूलन परिस्थितियों में बीजाणु अंकुरित होकर नए जीव में विकसित हो जाते हैं, जैसे कवक है, फर्न है, इस तरह के जो पौधे हैं उनमें जीव बीजाणु निर्माण के द्वारा अलैंगिक जनन के द्वारा उनमें ये होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब जो तैंतीसवां क्वेश्चन आया था, पाँच नंबर में प्रश्न आया था ये, पाँच नंबर में दो प्रश्न आए थे। एक तो था रक्त लाल रंग का क्यों दिखाई देता है, ठीक है, तो रक्त लाल वर्णक हीमोग्लोबिन के कारण होने के कारण यह लाल रंग का दिखाई देता है। ठीक है, रक्त जो है लाल क्यों दिखाई देता है, हीमोग्लोबिन के कारण दिखाई देता है। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन था इसमें, वो भी देख लेते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन में था इसमें, ये क्वेश्चन आया था इसमें देखिए, पादपों तथा जंतुओं में पदार्थों का परिवहन क्यों आवश्यक है? तो अपनी शारीरिक क्रियाओं को करने के लिए सभी जीवों को ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ठीक है बच्चों, तो ऊर्जा भोजन से प्राप्त होती है, इसलिए भोजन और ऑक्सीजन को शरीर के सभी भागों में पहुंचाना आवश्यक है। इसके साथ साथ अपशिष्ट पदार्थों को भी उन शरीर से बाहर निकालना होता है, निष्कासित करना होता है। तो इसलिए सभी जीवों में पदार्थों का परिवहन आवश्यक है। तो ये प्रश्न आपके पास आया था, ठीक है, पाँच नंबर में था ये दो क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो एक क्वेश्चन आपके पास ये आया था चौंतीस नंबर पे, उत्तल तथा अवतल लेंस में दो अंतर लिखिए और चित्र भी बनाइए और दो अंतर भी लिखने हैं। तो इसका आंसर आपको दिखा देता हूँ मैं आपको। तो इसमें देखिए इसका आंसर है ये उत्तल लेंस ये होता है, इसका चित्र बनाना था आपने, और अवतल लेंस ये होता है, इसका भी आपने चित्र बनाना था। फिर ये लेंस जो होता है उत्तल लेंस बीच में से मोटा, किनारों से पतला होता है, और इसमें जितने भी प्रतिबिंब बनते हैं वास्त-, वास्तविक और आभासी दोनों प्रकार के प्रतिबिंब इसमें बनते हैं। और जो ये लेंस है अवतल लेंस बीच में से पतला, किनारों से मोटा होता है ये, इसमें सभी आभासी प्रतिबिंब बनते हैं। तो ये देखो ये पाँच नंबर का प्रश्न आपके पास आया था, बहुत छोटा सा प्रश्न है। ठीक है बच्चों, तो आज की वीडियो में इतना ही था। ये पेपर मैंने पूरा सोल्व आपको करा दिया है। फिर मिलेंगे नए पेपर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।